Hello dear students, welcome back to my channel. आज की video में हम Francis Godwin के एक इम्पॉर्टेंट वर्क को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है The Man in the Moone. Francis Godwin एक हिस्टोरियन एंड राइटर होने के साथ साथ एक बिशप भी थे। इसे 1620 में लिखा गया था एंड इसे सबसे पहले पब्लिश 1638 में किया गया था। गॉडविन ने इसे अपने रियल नाम से पब्लिश नहीं किया था बल्कि DomingoGonsales नाम से पब्लिश किया था एंड यही इसकी स्टोरी का प्रोटैगनिस्ट भी है। इस वर्क में रेनेसां स्पिरिट भी है। अगर हम बात करें रेनेसां इन इंग्लैंड तो ये चौसर की एज के बाद यानी कि फोर्टीन सेंचुरी के बाद इंग्लैंड में आने लगा था। सिक्सटीन सेंचुरी यानी कि क्वीन एलिजाबेथ की रेन में ये पूरी तरह से आ गया था। तो रेनेसां आ जाने से लोगों में न्यू अवेकनिंग आ रही थी। इससे पहले चीज़ें गॉड सेंट्रिक होती थी लेकिन अब मैन सेंट्रिक होने लगी थी। तब ह्यूमैनिज्म आ गया था, मतलब ह्यूमंस की वैल्यू बढ़ गई थी। तब लोग ये मानने लगे थे कि ह्यूमंस जो भी करते हैं खुद करते हैं, अपने एक्शंस के लिए वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इसमें कोई गॉड का रोल नहीं होता। एंड इसके साथ ही आर्ट एंड लिटरेचर का भी रीबर्थ हुआ था। इसके अलावा उस टाइम बहुत सारी डिस्कवरीज भी हुई थी planets, stars, sun and moon को लेकर। तो उस टाइम कुछ फेमस एस्ट्रोनॉमर्स थे जैसे कि Nicolaus Copernicus, Johannes Kepler, William Gilbert and Galileo. तो इन्होंने एस्ट्रोनॉमी पे बहुत सारी थियरीज लिखी थी एंड इनकी ही थियरीज से इंस्पायर्ड हुए थे हमारे गॉडविन। तो इन्होंने मेन यही बताया था कि ये दुनिया बहुत बड़ी है एंड इसे एक्सप्लोर करने से ही पता चलता है। तो एक्सप्लोरेशन से ही हमें new continents, countries and planets के बारे में पता चलता है। तो हमारा जो मेन कैरेक्टर है गंजालेस, वो भी न्यू डिस्कवरीज करता है एंड इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करता है, तो उसे बहुत सारी नॉलेज मिलती है। तो इसे अ Man in the Moone के अलावा a discourse of a voyage thither by DomingoGonsales भी बोलते हैं। ये एक साइंस फिक्शन वर्क है जिससे H.G. Wells जैसे राइटर्स इंस्पायर्ड हुए एंड उन्होंने टाइम मशीन जैसी नॉवेल्स लिखी। तो ये थी इस वर्क से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। अब हम इसकी स्टोरी को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इस बुक को फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में लिखा गया है, मतलब गंजालेस रीडर्स को अपनी स्टोरी खुद बता रहा है। इसे थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है एंड पहले पार्ट में ये बताया गया है that Gonzales Spain से बिलोंग करता है, he is a Spaniard. और वहाँ पे गंजालेस का एक पर्सन के साथ झगड़ा हो जाता है एंड फिर उसकी डेथ हो जाती है, तो वो स्पेन छोड़कर भाग जाता है। वो ईस्ट इंडीज़ में पहुँच जाता है एंड वहाँ पे वो कई साल रहता है। वहाँ पे वो jewels and other precious stones का बिजनेस करता है एंड ऐसे वो बहुत अमीर हो जाता है, उसके पास बहुत सारी वेल्थ इकट्ठी हो जाती है। अब वो स्पेन लौटना चाहता है तो वो अपने सर्वेंट डियागो के साथ अपनी वॉयज स्टार्ट कर देता है। वॉयज होती है समुद्री यात्रा। पहले मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन शिप्स या बोट्स ही होती थी।
तो अपनी जर्नी पे गंजालेस बीमार हो जाता है एंड उसे सैन हेलेना नाम के एक आइलैंड पे भेज दिया जाता है ताकि उसे इस जर्नी से रेस्ट मिले एंड उसकी रिकवरी हो जाए। तो वहाँ पे उन्हें खाने के लिए कुछ मिल नहीं रहा था, इसीलिए गंजालेस एंड डियागो को एक दूसरे से दूर रहना पड़ा था। तो उनमें कम्युनिकेशन भी रुक गई थी एंड इसे कंटिन्यू करने के लिए गंजालेस एक डिवाइस बनाता है। तो अब उस आइलैंड पे गंजालेस को बहुत सारे गेंजास दिखते हैं। गेंजा एक तरह के स्वैन की ही कैटेगरी होती है, आपने देखे ही होंगे स्वैन। तो ये गेंजास डियागो एंड गंजालेस के मैसेज एक दूसरे को ट्रांसफ़र करने में हेल्प करते हैं। तो गंजालेस ये रियलाइज़ करता है कि ये गेंजास काफ़ी यूज़फुल हैं एंड अगर इन्हें इकट्ठा कर दिया जाए तो ये काफ़ी वेट भी उठा सकते हैं। तो अब वो इन्हें गैदर करके सच में एक फ्लाइंग मशीन बना लेता है। तो आपने कभी मूवीज़ में या फिर माइथोलॉजिकल सीरीज़ में ऐसी फ्लाइंग मशीन देखी होगी जिसमें वो किसी को ऐसे उड़ा कर लेकर जाती थी। तो वो इस पे बैठ के आइलैंड का चक्कर लगाता है एंड उसे लगता है कि अगर मैं ये बात स्पेन में बताऊंगा तो इससे मैं काफ़ी फेमस हो जाऊंगा। जब वो फ्लाइंग टेस्ट ले रहा था तो उसकी शिप पे किसी ने अटैक कर दिया था, तो उसकी शिप डिस्ट्रॉय हो चुकी है, उसके पास सिर्फ फ्लाइंग मशीन बची है। तो इसके सहारे ही वो कहीं पे आ जा सकता है, इसके अलावा उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं बचा। तो अब वो स्पेन जाने की बजाय और ऊंचा उड़ता जाता है एंड वो एक अलग ही जगह पे पहुंच जाता है। तो जहाँ पे वो पहुंचता है उन लोगों की जो शेप है वो ह्यूमंस जैसी तो होती है, लेकिन वो लोग बहुत विकेड होते हैं, ईवल होते हैं। तो वो लोग गंजालेस से बोलते हैं कि हम तुम्हें खाने पीने के लिए चीज़ें देंगे एंड तुम्हें सेफली स्पेन में लैंड भी करवा देंगे, बट इसके बदले तुम्हें हमारे ग्रुप में ऐड होना होगा और इसके लिए तुम्हें एक पैक्ट यानी कि एक एग्रीमेंट साइन भी करना होगा। लेकिन गंजालेस उनके इस ऑफर को रिजेक्ट कर देता है। वो उसे खाने का कुछ सामान पैक करके देते हैं एंड वो वहाँ से चला जाता है। इसके साथ ही पार्ट वन यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। और सेकंड पार्ट में हमें ये बताया गया है कि गंजालेस ट्वेल्व डेज़ का सफ़र तय करके मून पे पहुँच जाता है। तो अब उसे भूख लगती है एंड वो खाना खोल के देखता है जो उसे ह्यूमन लाइक क्रिएचर्स ने दिया था। उसे खोलकर वो हैरान हो जाता है क्योंकि उसमें तो सिर्फ सूखे पत्ते, animal hair and animal dung होता है। तो उन्होंने गंजालेस को ये सब चीप चीज़ें पैक करके इसलिए दी थी क्योंकि गंजालेस ने उनके ग्रुप में ऐड होने के लिए मना कर दिया था। तो अब वो मून पे रह रहे लोगों को देखता है जिनको उसने लूनर्स बोला है। वो कहता है कि ये क्रिश्चियन लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी बड़े ऐश से जी रहे हैं एंड उसने इस जगह को पैराडाइज एंड यूटोपिया बोला है। और वो बताता है कि ये लोग कुछ रूल्स फॉलो करते हैं एंड इन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग ये अपनी लाइफ भी जीतते हैं। आगे गंजालेस बताता है कि लूनर्स एक खास तरह की लैंग्वेज बोलते हैं जिसमें वर्ड्स एंड लेटर्स इतने नहीं हैं लेकिन साउंड्स एंड ट्यून्स ज़्यादा हैं। तो ऐसे गंजालेस फिर वहाँ पे कुछ महीने रहता है एंड वहाँ की लैंग्वेज भी सीख लेता है। तो अब उसे अपने गैंजास की फिक्र होने लगती है जो कि वहाँ के एटमॉस्फेयर को अडेप्ट नहीं कर पाए।
कुछ तो उनमें बीमार हो जाते हैं एंड कुछ मर भी जाते हैं। एंड अगर वो सभी मर गए तो वो अर्थ पे वापस कैसे जाएगा, इसीलिए वो वापस जाने का डिसीज़न लेता है। तो उसके जाने से पहले जो मून का राजा होता है और डोनोजर, वो उसे तीन तरह के प्रेशियस जेम्स देता है। पहला तो होता है पोलिस्टेस जो कि हीट प्रोड्यूस कर सकता है। सेकंड होता है मैकब्रस जो कि लाइट प्रोड्यूस कर सकता है। तो थर्ड है एबेलस जिसकी एक साइड अगर किसी ह्यूमन बीइंग को टच करती है तो वो पर्सन वेटलेस हो जाता है एंड अगर दूसरी साइड टच करती है तो वो पर्सन फिर से हैवी हो जाता है। तो गंजालेस अपनी फ्लाइंग मशीन को लेकर वहाँ से निकल पड़ता है एंड इसका सेकंड पार्ट भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो अब आता है इस बुक का थर्ड एंड लास्ट पार्ट। तो अब गंजालेस धीरे धीरे नीचे आ रहा है। जब उसके गैंजास थकने लगते हैं तो वो उस एबेलस स्टोन को टच कर लेता है तो वो लाइट वेट हो जाता है। ऐसे उसके बर्ड्स पे बर्डन नहीं पड़ता। तो ऐसे नौ दिनों की जर्नी के बाद वो चाइना में लैंड कर जाता है। तो वहाँ के लोग उसे एक मैजिशियन समझ के पकड़ लेते हैं एंड ऐसे वहाँ पे रहते हुए वो मैंडरिन लैंग्वेज सीख जाता है। मैंडरिन होती है चाइनीज़ लैंग्वेज। तो ऐसे काफ़ी टाइम उसे जेल में रखा जाता है एंड फिर उससे पूछा जाता है कि वो कौन है, कहाँ से आया है। तो ऐसे उसके बारे में जानने के बाद वहाँ के लोग उस पर थोड़ा थोड़ा यकीन करना स्टार्ट कर देते हैं। तो अब गंजालेस वहाँ पे जेजुइट के बारे में सुनता है। ये लोग कैथोलिक चर्च से जुड़े होते हैं तो वो उनसे मिलने की परमिशन लेता है। तो वो अब उनसे मिलके अपने एडवेंचर्स के बारे में उन्हें सब कुछ बता देता है। तो जेजुइट उसे कहते हैं कि हम तुम्हें वापस स्पेन भेजने का अरेंजमेंट करेंगे। तो वो वापस स्पेन पहुंचता है या नहीं इसके बारे में तो हमें नहीं मालूम, लेकिन उसके दिल में बहुत बड़ी इच्छा है कि वो अपने देश वापस जाए एंड अपने एक्सपीरियंस एंड नॉलेज को अपने कंट्रीमैन के साथ शेयर करे। तो यहीं पे इस बुक की स्टोरी हो जाती है ख़त्म। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये इंटरेस्टिंग लगी होगी। तो जाने से पहले video को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।